नमस्कार दोस्तों, मैं Umang कुमार सिंह स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल एग्ज़ाम nagri में। और आज बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर हम पढ़ने वाले हैं। ये अंतिम चैप्टर है हमारे स्पेक्ट्रम बुक का, और इससे पहले के जितने चैप्टर हैं सभी ऑनलाइन वीडियो नोट्स के साथ मेरे ही चैनल पे डाले हुए हैं। आपने अगर नहीं देखा हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक है, उसमें जाके ज़रूर देख लीजिए शुरू से लेकर लास्ट तक। आप चाहें तो 30 दिनों में इतनी मोटी किताब को आप ख़त्म कर सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं। बहुत सारे ऐसे मेरे दोस्त हैं जिनको नोट्स बनाने का आइडिया नहीं है या उसे समझ नहीं पाते कैसे कहाँ से शुरू करें, तो वीडियो ज़रूर देखिए, आपको सब कुछ जो है क्लियरली समझ में आएगा। तो हमने इससे पहले पढ़ा था नेहरू के समय का भारत, और हम अभी पढ़ेंगे नेहरू के बाद का भारत। जी हाँ, दोनों ही अलग-अलग चीज़ें हैं, दोनों जो हैं वो अलग-अलग चीज़ें हैं। तो नेहरू के समय का जो भारत था, नेहरू के, देखिए यहाँ पे है, आप देख सकते हैं, मैं ये बुक है और बुक में जो है थोड़ा सा इधर उधर दे दिया है चैप्टर का नाम, ये लास्ट चैप्टर है। नेहरू के नेतृत्व में स्वतंत्र भारत 1947 से 64, यानी हम उन सभी इतिहासों को हमने पढ़ लिया जो 1947 से 64 के मध्य नेहरू के समय में वर्णित है। अब हम लोग इसके बाद का पढ़ेंगे, यानी 1965 से, 1965 से अब तक का, अब तक का मतलब 2022 तक का इतिहास पढ़ने वाले हैं। जी हाँ, इस चैप्टर में तभी ये चैप्टर जो है सबसे बड़ा चैप्टर है। ये चैप्टर जो है, ये ने, ये जो है, ये तो नेहरू के नेतृत्व में भारत, स्वतंत्र भारत है, अध्याय 38, ये अध्याय 39 भी है यहाँ पे, इसमें थोड़ा सा इधर उधर दे दिया है, देखिए किताब में भी देखिए, और अभी मैं आपको कॉपी में भी जो है बताऊंगा नोट्स में। देखिए अध्याय 39 नेहरू के बाद का भारत, ये शुरू होता है 675 नंबर पृष्ठ से। ये कहाँ से शुरू होता है? 675, और ये कहाँ जाके ख़त्म हुआ है? 675 से। जोड़िएगा 675, ये पूरा चैप्टर अभी वही है। 675 से लेके और 700 चलते जाइए अभी 778 तक, 675 से 778 तक। लेकिन इसमें पेजों की संख्या कम है, 130 पेज का ये किताब है, ये चैप्टर है 130 पेज का। जी हाँ, जिस चैप्टर को आप लोग देख रहे हैं नेहरू के, के बाद का भारत, ये जो है अध्याय 39, 130 पेज का ये अध्याय है। और बहुत तो इसे छोड़ भी देते हैं, लेकिन बहुत अधिक महत्वपूर्ण है। कैसे महत्वपूर्ण है हम नोट्स बुक में जाके देखेंगे, ये नोट्स आपके सामने पड़ी हुई है तो तब पता चलेगा। कभी-कभी तो नेहरू के समय का भारत, देखिए जैसे ये मेरे पास बुक है बिपिन चंद्र पॉल की, माफ कीजिएगा, बिपिन चंद्र की। मैंने पॉल लगा दिया, मुझे वो क्रांतिकारी याद थे। बिपिन चंद्र की किताब है, क्या लिखा हुआ है? आज़ादी के बाद का भारत। अब ये आज़ादी के बाद का भारत जो इतना मोटा किताब है, इसमें देखिए किसका फोटो है? नेहरू जी का फोटो है। इसमें नेहरू जी का फोटो है, यानी नेहरू के समय का भारत और नेहरू के बाद का भारत, यही तो आज़ादी का भारत है, है ना। और इससे पहले क्या हुआ? स्वतंत्रता संघर्ष हुआ। तो देखिए भारत का स्वतंत्रता संघर्ष, अब मैंने एक स्पेक्ट्रम पहले पढ़ लिया, नोट्स बना लिया, अब हम इसको ही पढ़ लेंगे। ऐसे आपका नोट जो मेंस की तैयारी होती है बहुत अच्छे से होती है। तो हम जो है चलते हैं सीधे नोटबुक पर और देखते हैं कि आज हमें क्या पढ़ना है। वो 130 पेज का जो चैप्टर है उसमें हम आज क्या पढ़ने वाले हैं ऐसा। तो किताब को आप साथ में लेके नोट्स बनाएं, मेरे वीडियो को देख के बहुत अच्छे से आपका नोट्स बनेगा। और हर बार जो मैं करता हूं कि नोट्स बनाने के पहले चैप्टर के अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं वो मैं ज़रूर देखता हूं, वो मैं ज़रूर देखता हूं। तो यहाँ पे हमें देखने वाली चीज़ है कि 130 पेज का ये चैप्टर है। छोटे-छोटे चैप्टर होते हैं तो मैं एक पेज में पूरा समरी दिखाता था कि हमें ये चीज़ पढ़ना है, लेकिन ये 140 पेज का समरी मैं आज आपको बताने वाला हूँ। आज इस क्लास में केवल समरी होगा और समरी बहुत इंपॉर्टेंट है, और समरी आप जान जाएंगे तो इससे इंटरेस्ट बढ़ेगा। कहते हैं ना, first impression is the last impression, first impression is the last impression. कहने का मतलब है कि अगर पहली बार ने, में अगर आपने समझ लिया, आपके दिमाग में बैठ गई कि आपको क्या-क्या पढ़ना है, तो फिर अंदर जाके पढ़ने में आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो चलो चलिए लेके चलता हूँ। देखिए ये जो आपके सामने है ये पूरा का पूरा <coughs> समरी है और ये पेज नंबर है मेरे नोट्स बुक के। ये पूरा चैप्टर का नाम है, चैप्टर संख्या, अध्याय संख्या है और पेज नंबर है। ऐसे करते करते मैंने भी जो है दो सौ तिरासी से दो सौ तिरानवे पेज का जो है नोट्स बना लिया। हज़ार पन्ने की बुक थी स्पेक्ट्रम, 500 पन्ने में, 400 पन्ने में ख़त्म हो रही है। नेहरू के बाद का भारत हम लोग आज पढ़ने वाले हैं। चलिए चलते हैं। ये सारे आप देख रहे हैं, ये पूरा का पूरा जो है, पूरा का पूरा नोट्स बना हुआ है। ये पूरा जो देख रहे हैं ये पूरा नोट्स बना हुआ है। और मैंने चैप्टर वाइज जिसने भी पढ़ा होगा उसको स्पेक्ट्रम पे अच्छा कमांड होगा, बहुत सारी चीज़ें उसको समझ में आ गई होंगी। तो नहीं देखा है तो प्लीज़ देख लीजिए, और आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। <coughs> देखिए मैंने यहाँ लिखा है 130 पेज, अध्याय क्या है 39, नेहरू के बाद का भारत। ठीक है, यहाँ मैंने क्या लिखा है समरी, ये मैंने लिखा है समरी। चलिए हम क्या-क्या पढ़ना है। अब नेहरू जी 1964 में तो रिटायर कर गए, 1964 तक ही काफ़ी लंबे समय तक, सबसे अधिक समय तक प्रधानमंत्री रहे भारत के।
अब अभी हम जो समरी पढ़ने वाले हैं, इसमें क्या-क्या चीज़ें हमें इस चैप्टर में पढ़ना है, बस इतना जानेंगे। देखिएगा कितना इंपॉर्टेंट चीज़ है। नेहरू जी के बाद आए थे लाल बहादुर शास्त्री। <coughs> सॉरी, लाल बहादुर शास्त्री का जो प्रधानमंत्रित्व का जो काल था वो था जून 1964 से फरवरी 1966 तक। हम इसमें क्या-क्या पढ़ेंगे तो उनके प्रारंभिक जीवन के बारे में पढ़ेंगे, राजनीतिक यात्रा के बारे में पढ़ेंगे। ये चार या पाँच, चार पाँच, पाँच छः भाग में ये खत्म होगा चैप्टर। उसके बाद उन्होंने अपने कार्यकाल में क्या-क्या परिवर्तन किया, उन्हें किन-किन चुनौतियों का सामना करना पड़ा, मतलब कौन-कौन सी चुनौतियाँ, कौन-कौन से चैलेंजेज आए, आर्थिक सुधार उन्होंने क्या-क्या करवाया, ये सब में पढ़ना है। हर कुछ चीज़ें हैं जैसे कि उनके काल में परिवर्तन, आर्थिक सुधार, है ना, अंतर्राष्ट्रीय संबंध, ये आपको सभी प्रधानमंत्री के बारे में पढ़ना है। मोदी जी ने तो बहुत यात्रा की थी, पढ़ते पढ़ते आप बूढ़े हो जाइएगा, तो मतलब की थी नहीं, अभी की है, अभी और करेंगे। तो प्रारंभिक जीवन, राजनीतिक यात्रा, उनके काल में परिवर्तन, चुनौतियाँ, कौन-कौन सी समस्याएं आई, आर्थिक सुधार, है ना, अर्थव्यवस्था से संबंधित क्या-क्या सुधार हुए, हरित क्रांति और श्वेत क्रांति में क्या बदलाव आया, नवीन संस्थाएं कौन-कौन सी नई संस्थाएं आई, परियोजनाएं आई, अंतर्राष्ट्रीय संबंध, इंटरनेशनल रिलेशनशिप, भारत पाकिस्तान युद्ध हुआ 1965 में, ताशकंद शांति समझौता हुआ और अंत में प्रधानमंत्री की रहस्यमयी मृत्यु यहाँ पे हो गई थी। तो ये हम पढ़ने वाले हैं लाल बहादुर शास्त्री के बारे में। अब लाल बहादुर शास्त्री चले गए, ये सब पढ़ेंगे अभी। अभी हम समरी जान रहे हैं कि 130 पेज के चैप्टर में क्या-क्या चीज़ें हैं। अब आ गई इंदिरा गांधी। देखिए इंदिरा गांधी का कार्यकाल बहुत लंबा था और बहुत ही बोल्ड, बहुत ही प्रभावशाली प्रधानमंत्री थी ये। तो इंदिरा गांधी के कार्यकाल का पहला चरण हम लोग पढ़ेंगे जनवरी 1966 से 77 के बीच में, 11 साल का ये। इसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे, उनके प्रारंभिक जीवन के बारे में, उनके राजनीतिक जीवन के बारे में, प्रधानमंत्री पद के समय उन्होंने रहते हुए क्या-क्या किया, कांग्रेस का विभाजन जो हुआ, केंद्र में अल्पमत की सरकार बनी, 1971 का चुनाव हुआ उनके समय में, ये सब देखिए उन्नीस सौ छियासठ सतहत्तर के बीच का घटना है। आपातकाल लगा 1975-77, 2 साल तक चला था। 1977 में फिर चुनाव हुए और राजनीतिक व्यवस्था में परिवर्तन आया। तो ये चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे। अभी और चीज़ें हैं, कहीं जाइएगा नहीं। प्रथम चरण में और क्या पढ़ना है हमें, भाषा नीति, है ना, राष्ट्रीय भाषा का चुनाव, उसके बाद शक्ति का केंद्रीकरण, कैसे जो है <clears throat> केंद्र की शक्ति को सर्वोच्च तक तक ले गई, बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर, ये इंदिरा गांधी के काल में ही हुआ था, जिसे छोटा संविधान, मिनी संविधान भी कहते हैं, सूक्ष्म संविधान, संक्षिप्त संविधान भी कहते हैं। तो कभी कभी प्रश्न आते हैं कि संक्षिप्त संविधान के नाम से क्या जाना जाता है, तो वो जाना जाता है बयालीसवां संविधान संशोधन, इसके बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद सामाजिक आर्थिक नीतियाँ, बैंकों का राष्ट्रीयकरण, अभी क्या हो रहा है, निजीकरण हो रहा है, प्राइवेटी प्राइवेटाइजेशन, अभी जो है प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, लेकिन उस समय जो प्राइवेट चीज़ें थी उनको सरकारी बनाया जा रहा था। और एम आर टी पी अधिनियम, अब कहिएगा ये एम आर टी पी अधिनियम क्या है, तो ये इसका फुल फॉर्म है, देखिएगा, monopoly and restricted trade policy. इसका मतलब होता है एकाधिकार एवं प्रतिबंधित व्यापार पद्धति। मतलब किस पर जो है सरकार का एकाधिकार है आप नहीं कर सकते, और कौन-कौन से प्रतिबंधित है जो आप कोई नहीं कर सकता। तो इसके बारे में रुपयों का अवमूल्यन गिरा, रुपयों का भाव गिरा। चौथी तथा पांचवीं पंचवर्षीय योजना आई। 1971 का भारत पाक युद्ध हुआ जिसमें बांग्लादेश को आज़ाद करवाया गया था। ये भी हम लोग प्रथम चरण में ही पढ़ेंगे। अब बांग्लादेश आज़ाद हुआ तो बहुत सारे लोग वहाँ से भारत में उठ के चले आए थे। बहुत सारे लोग जो थे वो कूद के भारत में चले आए थे। उनको पता ही नहीं था कि पाकिस्तान जाना है या उस समय दो था, पूर्वी पाकिस्तान, पश्चिमी पाकिस्तान। तो पूर्वी पाकिस्तान जो था वो बांग्लादेश अभी है। तो उसी को आज़ाद करवाने के लिए, उसकी सहायता करने के लिए इंदिरा गांधी ने अपने फोर्स भेजे थे, जिसकी वजह से पाकिस्तान से युद्ध करना पड़ा था। तो वो वही उन्नीस सौ इकहत्तर का भारत पाक, तो उसमें कुछ बांग्लादेशी जो थे बहुत सारे भारत में चले आए थे। तो ये समस्या आ गई थी शरणार्थी कि भाई हमें अपने खाने के लिए तो है नहीं, हम कहाँ से देंगे तुमको। शिमला समझौता और विदेश नीति, विदेश नीति बहुत ज़बरदस्त है, ज़बरदस्त थी इंदिरा गांधी की, इसको जरूर हम पढ़ेंगे। तो ये प्रथम चरण में है, अभी और भी है प्रथम चरण में। स्माइलिंग बुद्धा, ये क्या है? ये एक परमाणु परीक्षण हुआ था उन्नीस सौ चौहत्तर के पोखरण का, इसी का नाम, उसी को जो है नाम दे दिया गया था स्माइलिंग बुद्धा। उसके बाद जनता पार्टी का शासनकाल आया था। अब देखिए प्रथम चरण और द्वितीय चरण हमने क्यों किया, क्योंकि बीच में इंदिरा गांधी के दो कार्यकाल के बीच में जनता पार्टी की सरकार कुछ दिन के लिए बनी थी, है ना, तो इसको हम लोग नज़रअंदाज नहीं कर सकते। तो सतहत्तर से अस्सी तक इसका कार्यकाल रहा था जनता पार्टी का। अब ये पार्ट वन खत्म हो गया। प्रथम चरण इंदिरा गांधी के हम लोग क्या-क्या पढ़ पढ़ेंगे इस चैप्टर में, हमने ये देख लिया, ठीक है। ध्यान से समझिएगा, समरी जानना बहुत जरूरी है कि हमें क्या-क्या चीज़ें इस चैप्टर में पढ़ना है। आपको पता होगा तो आपको कालखंड भी पता चल जाएगा, आपको चीज़ें याद रहेंगी। तो इसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे, जनता पार्टी के बारे में। पहले गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई हुए थे, उनके बारे में पढ़ेंगे। जनता पार्टी की लोकप्रियता में कमी आई थी उस समय। चौधरी चरण सिंह प्रधानमंत्री बने थे, जो कि कभी संसद उन्होंने नहीं देखा। कहने का मतलब कि देखना नहीं देखना का मतलब कि कभी संसद में गए नहीं, एकमात्र ऐसे प्रधानमंत्री जो कभी संसद नहीं गए। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा।
उसके बाद लोकसभा चुनाव हुआ, जनता पार्टी के शासन का अंत हो गया, लोकतांत्रिक अधिकारों की पुनर्स्थापना हुई और संविधान संशोधन 43 और 44, 43 हुआ था 77 में और 44 हुआ था 78 में, ये हुआ था। तो ये जनता पार्टी के बारे में था। उस समय आर्थिक मतभेद भी हुए थे, विदेश संबंध भी कुछ गड़बड़ हो गए थे, सामाजिक परिवर्तन हुए थे, बहुत सारे आंदोलन हुए थे, है ना। तो ये था। अब यहाँ से फिर दोबारा आ गई इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी प्रथम चरण, ठीक है, इंदिरा गांधी प्रथम चरण। अब इंदिरा गांधी के बीच में जो है यहाँ 77 से 80 के बीच में फिर आ गई ये। अब फिर 80 से 84 फिर इंदिरा गांधी आ गई। अब इंदिरा गांधी का दूसरा चरण, समझ, आशा करता हूँ इसको आप लोग ध्यान से समझ रहे होंगे। इंदिरा गांधी के कार्यकाल का ये दूसरा चरण, क्या क्या चीज़ें हुई तो हम लोग पढ़ेंगे अर्थव्यवस्था के बारे में, हम लोग पढ़ेंगे विदेश संबंध के बारे में, हम लोग पढ़ेंगे राज्यों में जो असंतोष फैला, पंजाब में अशांति हुई और ऑपरेशन ब्लू स्टार चलाया गया और उसके क्या परिणाम हुए, यही पढ़ेंगे। ज़्यादा बड़ा नहीं था कार्यकाल, केवल 4 साल का था, तो इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। उसके बाद आए राजीव गांधी। राजीव गांधी के बारे में हम लोग जानते होंगे, हत्या हुई थी इनकी। राजीव गांधी का प्रधान मंत्रित्व काल अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ नवासी, 5 साल तक था। क्या क्या समस्याएं आई उसके बारे में हम लोग जरूर देखेंगे। राजीव गांधी के कार्यकाल में क्या हुआ था, सिख दंगे हुए थे, भोपाल गैस त्रासदी हुई थी, 1985 में जो आम चुनाव हुआ था उसके बारे में ये नकारात्मक थे। सकारात्मक कदम क्या हुए, मतलब पॉजिटिव उन्होंने क्या चीज़ उठाया, घरेलू मुद्दों को स्ट्रांग किया, दल बदल कानून लाया, पर्यावरण संबंधी कानून लाया, स्थानीय सुधार हुए, अर्थव्यवस्था में बहुत उदारी कदम उठाए गए, प्रौद्योगिकी मिशन हुए साइंस से संबंधित, कंप्यूटरीकरण किया गया, शिक्षा नीति को बढ़ा बढ़ावा दिया गया। तो ये कुछ सकारात्मक चीज़ें थी, कुछ नकारात्मक चीज़ें। कभी आए क्वेश्चन में कि राजीव गांधी के समय की सकारात्मक नकारात्मक चीज़ों को वर्णन कीजिए, कैसे उन्होंने शासन संभाला था, तो उनके शासन के बारे में जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। उसके बाद कुछ और नकारात्मक, ये तो समस्याएं थी, उसके बाद ये सकारात्मक कदम। अब नकारात्मक चीज़ें क्या हुई थी, तो नकारात्मक में शाहबानो प्रकरण हुआ था, इसके बारे में डिटेल में हम लोग पढ़ेंगे। बाबरी मस्जिद विवाद हुआ था, टूटा नहीं था बाबरी मस्जिद, बाबरी तो 1990 में जाके टूटा था, टूटा नहीं था, विवाद चल रहा था, तो ये एक निगेटिव इम्पैक्ट डाल रहा था सरकार पर। बोफोर्स घोटाला हुआ था, किसान किसानों में असंतोष था। उसके बाद विदेश संबंध सही नहीं थे। आईपीकेएफ दुर्घटना हुई। आईपीकेएफ क्या है, देखिए, इंडियन पीस कीपिंग फोर्स है ना, इंडियन पीस कीपिंग फोर्स, ये इसके बारे में डिटेल में हम लोग पढ़ेंगे कि कैसे जो है ये इस घटना हुई थी, उस घटना का क्या प्रभाव पड़ा था, और उन्नीस सौ नवासी का आम चुनाव। तो ये राजीव गांधी के बारे में।
उसके बाद राजीव गांधी के बाद, राजीव गांधी के बाद जो आए वो आए थे वी वी गिरी, ये पांचवें हैं। नंबर जरूर दीजिएगा ताकि वो पता रहे कि कितने प्रधानमंत्री आए थे। वी वी सिंह, गिरी नहीं माफ कीजिएगा, वी वी सिंह, इनका शासनकाल था दिसंबर उन्नीस सौ नवासी से नब्बे के बीच में, एक साल। अब एक साल में आदमी कितना तीर मारेगा भाई। एक साल में इन्होंने क्या किया, कश्मीर में जो है हालात बेकाबू हो गए थे, प्रयास किया था सरकार ने संभालने का, लेकिन कुछ हुआ नहीं। मंडल आयोग का गठन हुआ था, रथ यात्रा तथा सरकार का पतन हुआ था। आपने सुना होगा <coughs> बाबरी मस्जिद जो विध्वंस हुई हुई थी उस समय, उससे जस्ट पहले <coughs> क्या हुआ था कि कार सेवकों आए थे, कार सेवक यानी राम जी के भक्त, और वो जुलूस निकालते थे, उस पर रोक लगा था रथ यात्रा पे। चंद्रशेखर सरकार, चंद्रशेखर साहब का सरकार आया नब्बे से इक्यानवे, ये भी एक साल ही रह पाए। अर्थव्यवस्था बिल्कुल अशांत रही थी, बिल्कुल शांति नहीं थी, उन्नीस सौ इक्यानवे में चुनाव हो गए थे। हम सब डिटेल में पढ़ेंगे इस चैप्टर के अंदर में, जैसे ही हम घुसेंगे हम कंप्लीट डिटेल में पढ़ेंगे। हम समरी पढ़ रहे हैं कि हमें क्या-क्या पढ़ना है। आपको ध्यान में रखना होगा <clears throat> कि कितने प्रधानमंत्री आए थे। माफ़ कीजिए, थोड़ा सर्दी खांसी हो गई है मुझे, <clears throat> इसकी वजह से मैं वीडियो नहीं बना रहा था, लेकिन कब तक रुकेंगे। तो चंद्रशेखर सरकार नब्बे से इक्यानवे, अर्थव्यवस्था बिल्कुल शांत नहीं थी और इक्यानवे में चुनाव हो गया। नरसिंह, नरसिम्हा राव, इनका प्रधानमंत्री काल था इक्यानवे से छियानवे, ये पाँच साल तक रहे थे, इन्होंने अपना कार्यकाल पूरा किया था। तो इन्होंने काम भी किया, आर्थिक सुधार किया, पंचायती राज एवं नगर पालिका अधिनियम बनाया, बहुत अच्छा काम किया था ये। यानी इससे पंचायती राज और नगर पालिका, इन दोनों से संबंधित नियम कानून आए थे, बस इतना याद रखिए। उसके बाद सुरक्षा मामले एवं अंतरिक्ष तकनीक में विकास हुआ था। विदेश नीति कैसी थी, कुछ सकारात्मक पहलू जैसे आ, कुछ नकारात्मक पहलू हुए थे, निगेटिव इम्पैक्ट पड़ा था। क्या पड़ा था, उसी समय बाबरी मस्जिद का विध्वंस हो गया था, तो इसका जो है विनाशकारी प्रभाव उस समय दंगे फसाद हो रहे थे। लिब्रा लिब्रहान आयोग आयोग आया था, इसके बारे में पढ़ेंगे। और भ्रष्टाचार संबंधी घोटाला, जी हाँ, भ्रष्टाचार संबंधी घोटाला जो है, देखिए मैंने कॉपी पेस्ट बुक से नहीं किया है, मैंने पढ़ा है उसको, समझा और जो जो चीज़ें थी उनको हाईलाइट किया और यहाँ पे समरी में जोड़ा है। तो प्लीज़ आप लोग बुक को भी फॉलो कीजिए, इसको भी फॉलो कीजिए, अपने नए नोट्स बनाइए, सुंदर नोट्स बनाइए। आप पढ़ेंगे बुक्स को, इसको फॉलो करेंगे, नोट्स बनाएंगे, आपको हंड्रेड परसेंट याद रहेगा। रिवीजन करते रहिएगा बस।
अब 1996 से 99 के बीच में क्या हुआ था? तीन प्रधानमंत्री आए थे। जी हाँ, तीन प्रधानमंत्री। वाजपेयी जी का अल्पकाल आया था कुछ समय के लिए, कुछ दिनों के लिए वाजपेयी जी आए थे, देवगौड़ा साहब आए थे और आई के गुजराल आए थे। उसके बाद आम चुनाव उन्नीस सौ अंठानवे में जो हुआ था उसके बारे में पढ़ेंगे। अब देखिए, एनडीए की सरकार आई थी अंठानवे से निन्यानवे के बीच में, मार्च उन्नीस सौ अंठानवे से उन्नीस सौ निन्यानवे के बीच में एनडीए, ये एनडीए जो है ये भाजपा की सरकार, national democratic, national democratic alliance ऐसे ही है, गठबंधन की सरकार आई थी। उस समय क्या हुआ था? पोखरण टू ऑपरेशन शक्ति हुआ था, लाहौर सम्मेलन हुआ था और कारगिल युद्ध हुआ था उन्नीस सौ निन्यानवे में। उस समय अटल बिहारी वाजपेयी ही प्रधानमंत्री थे। तो ये एनडीए के समय में हुए थे कुछ घटनाएं। उसके बाद उसके बाद आया एनडीए का दूसरा कार्यकाल 1999 से 2004। जी हाँ, उस समय आर्थिक एवं सामाजिक कदम उठाए गए थे। आतंकवादी मुसीबतें तथा पाकिस्तान से संबंध खराब हुए थे। अमेरिका से संबंध कुछ हद तक ठीक हुए थे लेकिन कुछ बिगड़े भी थे। कश्मीर में चुनाव हुआ था। और <clears throat> नकारात्मक पहलू क्या है कि एनडीए का महत्व <clears throat> जो है वो कुछ बढ़ा था और 2004 में फिर आम चुनाव हुआ था। तो ये इतिहास हम लोग एनडीए के दूसरे कार्यकाल का पढ़ेंगे। अब यूपीए की सरकार, कांग्रेस, सब डिटेल में हम लोग पढ़ेंगे। अभी समरी देखिए कैसे कैसे काम चला। हम 2014 तक हमें जाना है, 22 तक। तो उन्नीस यूपीए की सरकार 2004 से 9 और 9 से 14, दो साल रही थी। 14 में फिर मोदी जी आ गए थे, तो 2004 से 2009, 9, 2009 से 2014, इसमें क्या क्या काम हुए हम सबके बारे में पढ़ेंगे। विदेश संबंध, आतंकवादी हमले, 2009 का चुनाव, तेलंगाना मुद्दा उठा था, सामाजिक कल्याण संबंधी कदम एवं कानून बनाए गए, मंगल अंतरिक्ष अभियान चला, भ्रष्टाचार आरोप एवं लोकपाल अधिनियम 2013 आया, लोकपाल एवं लोकायुक्त अधिनियम 2013 आया और 2014 के आम चुनाव हुए। तो ये चीजें हम लोग हम सब डिटेल में पूरा पढ़ेंगे इस चैप्टर के अंदर। ये बस समरी चल रहा है, ध्यान रखिएगा इसको। उसके बाद 14 से 19 में फिर एनडीए सरकार आई, मोदी जी आ गए, प्रधानमंत्री मोदी जी आ गए और डिजिटल इंडिया ई गवर्नेंस उन्होंने लाया। पूरी तरह से जो है इंडिया को डिजिटल करने का इन्होंने सोचा और कुछ महत्वपूर्ण सामाजिक आर्थिक नीतियां जो है इन्होंने लाया था। नीति नीति आयोग आया था, एनआईटीआई, योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग आया था। योजना आयोग को खत्म करके NITI Aayog, NITI, national institute for transforming India, तो ये आया था। ये क्या करता है? ये प्लानिंग करता है, है ना, एक तरह का प्लानिंग है।
तो इसके, इस आयोग के बारे में भी पढ़ेंगे। जैम ट्रिनिटी यानी जनधन, आधार, मोबाइल, ये सबको कनेक्ट किया गया था। जनधन खाता, आधार और मोबाइल को क्या किया गया था, जोड़ा गया था। उसके बाद स्वास्थ्य स्वस्थ, स्वास्थ्य नीति आई थी। कुछ आर्थिक सुधार भी हुए थे, जैसे देखिए make in India, startup India, stand up India, skill India, ये सब हम लोग पढ़ेंगे। उसके बाद भगौड़ा आर्थिक अपराधी अधिनियम 2018 आया था। ये लोग पैसा ले लेके, जो कर्ज ले लेके भाग रहे थे, ये अधिनियम उनके लिए आया, आया था। उसके बाद जीएसटी आया, किसान के बारे में कुछ काम किया गया, किसानों के पक्ष में कुछ अवसंरचनाएं, कुछ बिल्डिंग्स बनी, कुछ चीज़ें हुई, निर्माण हुए, कल्याणकारी योजनाएं आई, सुरक्षा, उसके बाद विदेश संबंध और सामाजिक स्थिति। तो ये चीज़ें देखिए, इसमें आपको लग रहा होगा एक एक वर्ड कितना इंपॉर्टेंट है, हम सबके बारे में डिटेल में पढ़ने वाले हैं इसी चैप्टर में। भाग वन में हम केवल समरी पढ़ेंगे, भाग वन में हम लोग केवल समरी पढ़ने वाले हैं। उसके बाद आम चुनाव हुए था, एनडीए की वापसी हुई थी 2019 में, और 2019 के बाद जो है फिर से मोदी सरकार आई थी, और क्या कारण थे उनके जीत का, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके कारक हम लोग पढ़ेंगे। फिर आगे चलेंगे, 19 से 23 में जो लोग कुछ काम करेंगे तो फिर उनके बारे में इतिहास में आगे पढ़ेंगे। तो ये था नेहरू के बाद का भारत। नेहरू के बाद के भारत में कितने प्रधानमंत्री आए, करेक्ट जोड़िए, सिगरेट निकालिए, है ना, इसका निचोड़ क्या निकला, हमने हमें हमें जो है इसमें पूरा क्या पढ़ना है इतने लंबे चैप्टर में। नेहरू के बाद के भारत में हमें पढ़ना है कि नेहरू के बाद तो पहले ये जान लीजिए कितने प्रधानमंत्री आए, एक लिस्टिंग कर लीजिएगा पेपर पे, कौन-कौन से प्रधानमंत्री हैं उनके कार्यकाल के साथ। अब क्या पढ़ना है हमें, हमें पढ़ना है उनके समय में कौन-कौन सी घटनाएँ हुई, आर्थिक सुधार, मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों के नाम ले रहा हूँ, इससे संबंधित प्रश्न आते हैं। आर्थिक सुधार, विदेश संबंध, सामाजिक एवं सांस्कृतिक या सामाजिक परिवर्तन जो हुए वो, स्वास्थ्य नीति कुछ आई, डिजिटल सुधार हुआ, विज्ञान के क्षेत्र में कुछ सुधार हुआ। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखना होगा। हर प्रधानमंत्री के समय में जो है कुछ ना कुछ सुधार हुए थे जिनका पूरा कार्यकाल था, छोटे वाले कार्यकाल का नहीं, है ना। वीपी सिंह जो आए थे, गुजराल साहब आए थे, ये ये सब नहीं, जो पाँच साल के लिए रहे उन्होंने कुछ काम किए, बस उनको ध्यान में रखिए उन्होंने क्या काम किया। ये तो सीरियल वाइज आपको ध्यान रखना है, कभी प्रश्न पूछ देता है सीरियल में, में लगाइए प्रधानमंत्री कार्यकाल को, तो वो तो यहाँ पे जो है आपको हम, आपको और हमें क्या करना है कि एक सीरियल में लिखना है और जो जो घटनाएं हुई उन घटनाओं को प्रकाशित करना है, अपने नोटबुक में लिखना है। और कुछ इंपॉर्टेंट घटना जैसे आर्थिक सुधार, विदेश संबंध, सामाजिक परिवर्तन, ये तो सब में था जिसका पाँच पाँच साल का है, है ना। लेकिन कुछ विशेष घटना जैसे इमरजेंसी लागू हुआ इंदिरा गांधी के समय में, तो बहुत इंपॉर्टेंट घटना थी, है ना। मंगल अंतरिक्ष यान आया, योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग आया प्रधानमंत्री मोदी जी के कार्यकाल में, तो कुछ इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हुई उसको हाईलाइटेड कीजिए, लिखिए। तो ऐसे करके आप एक, आपका एक अच्छा सा नोट्स तैयार होने जा रहा है। और हम लोग यहाँ से भाग टू स्टार्ट करेंगे। ये भाग वन था, ये पार्ट वन था और ये केवल समरी था। सोचिए समरी इतना बड़ा है तो चैप्टर कितना बड़ा होगा। तो ये पूरी मोटी बुक जो है ख़त्म होने वाली है हमारी। अब लक्ष्मीकांत की जो बुक है संविधान की, पॉलिटी की, उसके लिए मैं ज़रूर एक वीडियो जल्दी से लॉन्च करने वाला हूं। तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नहीं किया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और अपना ख्याल रखिए। ऐसे ही पढ़ाई करते रहिए, नोट्स ज़रूर बनाइए, नोट्स बनाइए और मुझे जो है शेयर शेयर कीजिए, मेरे मेल पे शेयर कीजिए। जो आपको अगर मेल आईडी चाहिए तो आपको मिल जाएगा यूट्यूब पे, तो वहाँ शेयर कीजिए, ज़रूर शेयर कीजिए अपने नोट्स कैसे आप बना रहे हैं, मैं ज़रूर देखूँ, देखूँगा, देखना चाहूँगा, देखने के लिए उत्सुक हूँ। तो थैंक यू वेरी मच. सफ़र शुरू हुआ, सफ़र ख़त्म होने वाला है, ये अंतिम चैप्टर है, ख़त्म होगा फिर एक नई शुरुआत कर देंगे। तो तैयार हो जाइए, कुर्सी की पेटी बांध लीजिए और दौड़ने के लिए तैयार रहिए। Thank you very much.